हेलो स्टुडेंट मैं डॉक्टर भरत कुमार और आप लोग पढ़ रहे हैं प्रेटिकल जोगरफी प्रेटिकल जोगरफी में हमारा टॉपिक चल रहा है इस्टेटिकल मेथड या सांखे की विदियां और सांखे की विदियों में मैं आपको अब तक मोड यानि बहुलब मोड मीडियन पढ़ते हैं तो उन में अलग-लग मेथड से रहते हैं तो हम लोगों ने आज मादिकल तोपे ठागे इस में भी तीन अलग-अलग मेथड़ सो होते हैं एक तो होती है व्यक्तिगत स्रड़ी एक होती है खंडि स्रड़ी और एक होती है अवच्छिन स्रड़ी तो आज हम यहाँ पर इसकी पहली स्रड़ी यानि की व्यक्तिगत स्रड़ी को पढ़ेंगे और समझेंगे तो सबसे पहले हम बात करें कि माद्द का होती क्या है तो शीरी परवासा दी गई है कि किसी समंग सड़ी के मूल्यों का आरोही अथवा अवरोही करम में विवस्तित करने के पश्चात जो मूल सड़ी के मद्द में होती है या होता है उस सड़ी को माद्द का मूल कहते हैं जैसा कि आप जानते होंगे कि यह कह रहा है कि आरोही या अवरोही आपको कोई संख्या दी गई है और आपसे कहा जाता है कि इस संख्या से आप लोग माद दिका को घ्याद कीजिए वक्तिक से तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं उसको एर ओ रो ही यानि कि बढ़ते हुए करम में और यानि अब रो ही यानि मिलक्ति वी करम में उसको लगा लेते हैं जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे तो एक example number 1 दिया गया है जैसे एक संख्या दी गई है 9, 7, 5, 11, 15, 13 और 17 और आप से कहा जाता है कि विक्तिकस स्रेडी से इसकी माद्यका ग्याद कीजिए तो जैसे आप जानते होंगे कि माद्यका को निकालने का यह formula होता है formula होता है माद्यका वराबर n plus 1 upon 2 इस में जो पद आएगा या लिखा हुआ है वापद जो पद आएगा वही हमारा इसका answer होता है तो यहाँ पे जो पद होते हैं उसमें हम लोग plus 1 कर लेते हैं और 2 से उसमें भाग दे देते हैं आप ऐसे समझेए कि जैसे यहाँ पे एक नमर दिया गया है 9, 7, 5 11, 15 13 और 17 इसे जैसे हम solve करेंगे यहाँ पे एक नमर को तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जैसे यहाँ पे 9, 7, 5 11, 15 13 और 17 लिखा हुआ है तो सबसे पहले यहाँ तो आप इसको आरोही करम में लगा लीजिए या अवरोही करम में लगा लीजिए और इसको आरोही या अवरोही करम में रखना आवशक होता है अन्यता इसका आंसर गलत हो जाता है तो जैसे मैं इसको आरौ ही करम में कर लेता हूँ बड़ते करम में तो सबसे पहले संखिया जो इसके आएगी इसको हम लोग देखेंगे कौन सी है तो यहां पे देखेंगे 5 5 से अगला नमबर होगा इसमें 7 इससे अगला होगा 9 इससे अगला हम लोग बात करेंगे 11 फर 13 प्लस वन अपॉन टू वा पद N की वेल्यू यानि कुल पद कितनी है तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 प्लस वन अपॉन टू तो यह आगया आपका 8 अपॉन टू यानि की 4 वा पद अब आप इसमें देख लीजिए कि यहां चोता पद कौन सा है फूर्थ नमबर का पद कौन सा है तो आप देखेंगे 11 यह जो है वो चोते नमबर पर आएगा तो इसका जो आंसर होगा वो इसका आंसर होगा 11 यानि की यह वेक्ते सेड़ी से अगर आप दो निकालते हैं तो यहां 11 होगा लेकिन आप देखेंगे कि यह संक्या विसम है यानि कि यहाँ पर देखेंगे आप तो यहाँ पर टोटल जो date दिये गए है वो seven दिये गए है और प्लस one जैसे आपने किया तो eight date हो गए यहाँ पर या आठ संक्या हो गए जो विसम से sum बन गई तो सम संख्याओं में तो भागासाई से चला गया जैसे 70 अब 8 हो गई तो 8.2 तो इसका 4 आ गया लेकिन हम कलपना करें कि अगर संख्या पहले सही सम दी गई है और 1 लगाने पर ये विसम हो जाती है तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे तो आगे वाला आप एक्जाम्पिल देखिए ये दिया गया है जैसे 4,6,8,2,5,3,1 और 12,18,20,19,21 ये संख्याओं दी गई है और इस संख्याओं से हमें क्या करना है कि विक्तर स्रेडी से इसको सॉल्व करना है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे इसको यहाँ पर आरो ही करम में इसको लगा लेते हैं आरो ही करम में रखने पर तो सबसे चूटी संख्याओं आप देखिए कौन सी है when you 5 देक्ई है तो हमने 5 लिख लिया है तुँ आप यहां 6 दिक गई है तौम ने 6 लिख दिया चिसके बाद आप देखेंगे यह weird लिख लिए नियकर अधु में देखेंगी बड़ी संग्या कों सी है तो आप यहां देखिए तो यहां 12 12 मिया इसके बाद आप बड़ी कि आपको देखेंगे तो 18 कि फिर 19 कि 20 और 21 तो यहां पर आप टूटल के लिए एक बार 123456789 10 11 12 123456789 तो अब हमने इसको क्या किया कि आरोही करम में रख लिया अब वही फॉर्मूला आपको इसको अपनाएंगे मांदगा का जो फॉर्मूला होता है एन प्लस वन अपन टू वापद अब यहां पर एन की वेलु अकर आप लोग देखेंगे तो ममनें देखा कि यांपर जो एन की वेलू हो कितनी है 12 है तो यहां पर हम देखेंगे कि जो 12 वेलु इसके आरही यहांपर तो यहां लिखना पड़ेगा हमें 12 प्लस 1 अपॉन 2 तो यहां पर हम लोग देखेंगे कि यह 12 के value दी गई है और 7 हमने प्लस 1 इसको कर दिया तो यह हो जाएगा आपका 13 अपॉन 2 अब 2 से जब इसमें divide करेंगे तो यह आएगा 6.5 तो एक चीज़ ध्यां रखेंगे कि यह 6.5 है यह आभी आपका अंसर नहीं है अब 6.5 वा पद वा पद तो यह जो पद है वो 6.5 वा तो आप यहां देखेंगे कि 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो यह चटवा पद है और यह साथवा पद है तो चटवा और साथवा वो कहरा है कि चटवा और साथवा 6.5 इसका बीच की वेली हो गई लेकिन यहां पर हम क्या करेंगे कि इसे और हमें आगे निकालना पड़ेगा तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि यहां पर लिखना पड़ेगा कि चटवा पद प्लस साथवा पद अपॉन टू तो यहाँ पे जो चटवा पद दी रखा है वो हम लोग अगर इसमें देखेंगे तो यहाँ पे चटवा पद कितना दी रखा है 6 तो चटवा पद यहाँ लगेंगे 6 प्लस अब जो 7 वापत कितना दे रखा है यहाँ पे देखे 8 तो 8 अपॉन 2 तो यहाँ पे हम देखेंगे तो यह हो गए हमारा 14 अपॉन 2 इसका इसमें डिवाइड करेंगे तो इसका आंसर आएगा 7 तो यह जो आंसर होगा मादिका का एक्जांपिल नमबर यह दो वाला इस प्रिकास से हम लोग इसको निकाल सकते हैं तो इसका जो आंसर है भुवाएगा साथ आंसर तो इस प्रिकास से एक तो सम संक्या दी गई होंगी या कहीं विशम संक्या दी गई होंगी तो इस प्रिकास के हम इसको अलगला सौब करते हैं अगर विशम संक्या दी जाती हैं अगर आप वन प्लेस और करेंगे तो यह आशा झाल झाल